ना अंडा, ना बेकिंग पाउडर, ना सोडा, ना ही यहाँ पर मैदा, ना सूजी आज हम बनाएंगे बिना चीनी के गेहूं के आटे का बहुत ही टेस्टी और लाजबाब केक जो किसी भी बेकरी के केक को फेल कर देगा तो यहाँ पर यह सुपर सॉफ्ट इस्पांजी केक मैंने बनाया है गेहूं के आटे से तो चलिए रेस्पी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ और यह हेल्दी वर्जन केक है, बच्चों को बना कर खिलाईए और आप इसको हमेशा बना सकते हैं एक हफते तक स्टोर करके रख सकते हैं यह अटाई डिब्बे में सर्दियों के मासम में तो चलिए यह सांटार सी केक की रेस्पी बनाना शुरू करते हैं अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजेगा और आगे शेयर कर दीजेगा तो यहाँ पर मैंने पहले छोटा सा एक बरतन लिया है और उस पर रख रही हूँ मैं छनी क्योंकि जब भी आप केक बगेरे बनाए ना तो मैदा है गेहूं का आटा है उसको चान कर ले तो यहाँ पर यह नॉर्मल वही आटा है जिसकी हम रोटियां बनाते हैं तो मेजर्मेंट सेट कर लीजेगा उससे परफेक्ट बनता है और बिगड़ता नहीं है मैंने यहाँ पर डेड़ कप गेहूं का आटा लिया है तो यहाँ पर यह बजन में होगा लगभग 200 ग्राम तो यहाँ पर 200 ग्राम अगर आटा लिया है तो उसमें हम डालेंगे अच्छा गाढ़ा दही जो खटा नहीं होना चाहिए बस गाढ़ा और ताजा दही ले लीजिए दो बड़े चममच और अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर से क्या होगा जो हमारा केक बनेगा वो ज़्यादा टेस्टी बनेगा क्योंकि नॉर्मल अगर आप सिर्फ गिहूं के आटे से केक बनाएंगे न तो फिर वो हलवे जैसा टेस्ट देगा और उसमें अच्छा सा क्रीमी डेक्शन नहीं आएगा अगर हम मिल्क पाउडर डाल देंगे तो वो ज़्यादा अच्छा बनेगा अब मैं यहाँ पर चीनी की जगे पर इस्तिमाल कर रही हूँ गुड तो गुड आपको यहाँ पर यह जो पीली बट्टी वाला आता है न यह लेना है और यहाँ पर अगर आपके पास गुड का पाउडर है तो आप वो भी इस्तिमाल कर सकते हैं पर मैंने इस तरह से इसको очка कर लिया है तो यहाँ पर मैंने छोटी वाली जो तीन बट्टिया लेई हैं यहाँ पर गुड की जो पीला वाला गुड आता है इससे कलर बहुत अच्छा आता है अगर आप डार्क देसी वाला गुड डाल देंगे तो कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा टेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा अब बढ़िया सा फ्लेवर लाने के लिए डाल रही हूँ मैं इलाइची तो मैंने यहाँ पर चार इलाइची लिए हरी उनका छिलका हटा कर मैं अंदर के बीज डाल रही हूँ यहाँ पर तो इलाइची को डाल देंगे और यह जो सा लेंगे यहां पर गिहं का आटा, आप मैदे को भी डस्ट कर सकते हैं और इस तरह से अच्छे से टिन को हमें रेडी कर लेना है अब हमने यहां पर जाल लिया जिसमें हमने गुदर डाला था उसमें डाल रही हूँ मैं घी, मैने यहां पर देसी घी लिया है जिस चमचे से जैसे हम दाल सब्जी परोजते है ना उससे दो चमचे भर कर मेल्ट घी मतलब दो चमचे मेल्ट घी लिया है अब जो हमने मिल्क पाउडर और गिहूं का आटा लिया था ना उसको यहाँ पर डाल दिया अब थोड़ा थोड़ा सा दूद हम एड करते जाएंगे और इस बेटर तो यह देखिए सारी चीजें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और हमारा एकदम रिविन थिकनिस वाला बेटर बनकर तैयार हो जाएगा तो अभी यह मुझे थोड़ा गाड़ा लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा दूद और यहाँ पर एड किया है आप नॉर्मल रूम टमप्रेचर वाला दूद यहाँ पर इस्तिमाल केजिए तो यह देखिए इस तरह से चम्मस से करके देख लेजिए और यहाँ मैं आपको ब इससे कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट इकदम अलग तरहका हो जाता है मिल्क पाउडर और कॉफी गेहूं के आटे के केक में जरूर इस्तिमाल कीजिए कोई नहीं कहेगा कि यह केक का बेस है वो बेकरी का नहीं है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे हम इसको कुकर में ब तो यहां नमक टाल देंगे और इस तरह से स्टेंड रग देंगे और इसको 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे प्री हीट करने से क्या होगा यह ओवन का काम करेंगा अब मैं यहां पर डाल रही हूँ सफेद तिल सर्दियों का मौसम है तो यहां पर आज मैं कोई टूट से इनो का इस्तेमाल किया है इनो डालेंगे और उसके उपर डाल देंगे थोड़ा सा दूथ ताकि यह अच्छे से अपना काम कर सके और हलके हातों से इसे इस तरह से मिक्स कर दीजिए और इनो हमें तभी डालना है जब हम केक टिन में बिल्कुल बैटर को डालने जा रहे ह आप अकर इनो डाल रहे हैं मैं बच्चों के लिए बनाती हूं तो इनो का इस्तेमाल करती हूं इससे किसी तरह की भूल चूक नहीं होती है और बड़े आसा केक बन कर तयार हो जाता है नहीं तो आप आधा चमच बेकिंग पाउडर और उससे भी आधा आप यहां पर डाल स कुछ लपेट लीजिए किचन टावल वगेर है फिर इसको रखिए कुकर गरम है और कुकर अगर हाथ में छुल गया तो फिर जल जाएगा हाथ तो यहां पर मैंने इसको इस तरह से सेट कर दिया है और बिल्कुल धीमी आज पर यहां पर धीमी आज में हम इसको रख रहे है मैंने रखा था इसको 45 मिनट के लिए और फिर मैं थोड़ा सा मुझे पालर में मेरे काम आ गया तो मैं बहां चली गई थी मैंने इसको बंद करवा दिया था बेटी से कि इसको कुकर को बंद कर तो 45 मिनट के बाद और 45 मिनट के बाद यह ठंडा हो गया तो जब आप इसको ठंडा कर लेना तभी आप इसको demold करें गरम में करेंगे तो यह तूट जाएगा क्योंकि हमने इसमें बहुत अच्छे से milk powder बगएर एड़ किया है तो बस इसको ठंडा होने के बाद इस तरह से demold कर लेते हैं इतना ठंडा नहीं हुआ है अभी मैं आपको cut करके दिखाऊंगी यह देखें टिन से धुआ आ रहा है इतना ठंडा नहीं है लेकिन हाँ इसको हमें ठंडा कर लेना है color आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है यहाँ पर और तिल कितने अच्छे लग रहे हैं तो यह थोड़ा साथ किनारियों से उपर आ गया क्योंकि बहुत अच्छे से यह फूल गया था तो मैं इसकी यह किनारिया हटारी हूँ यहां से और लीजिये हमारा टेस्टी सा केक बनकर तैयार हो गया है और यहाँ पर इन किनारियों को तैयार्टे केक है जिसको हमने घर में बनाया है कुकर में बिना अंडा के बिना ओवन के यह टेस्टी सा केक आप बना कर ट्राइ किजेगा मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट है बस इसी तरह से चीजे डालिये बहुत अच्छा बनता है और खुस्बू तो बहुत अच्छी आ रही है किचन में तो चलिए फटा फट से इसको ट्राइ कीजिए रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए